Welcome to Learner Bee, I am Shivani Chauhan. Class tenth science chapter five life processes का अब हम देखने वाले हैं RASPIRATION वाला पार्ट। तो सबसे पहले इसमें एक्टिविटी है। एक्टिविटी में ना बेसिकली हम लोगों को ये समझाया गया है कि जो ह्यूमन बीइंग है वो बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करता है, क्योंकि जब हमने टेस्ट किया तो लाइम वाटर में जब हमने फूंक मारी तो बहुत सारे बबल्स इंस्टेंटली क्रिएट हो गए हैं। और अगर हम एयर से जो कार्बन डाइऑक्साइड अगर ले रहे हैं ना तो वो बहुत ही कम होती है। तो इसमें यही बोला गया है take some freshly prepared lime water in a test tube. तो टेस्ट ट्यूब में हमने लाइम वाटर ले लिया है। Blow air through this lime water. अब इस लाइम वाटर में जो है, अ, फूंक मारनी है। How long it takes for the lime water to turn milky. तो भाई इंस्टेंटली यहाँ पर आप फूंक मार रहे हो ना तो एकदम से लाइम वाटर जो है वो मिल्की हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि इंसान, ह्यूमन बीइंग बहुत सारी कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करता है। अब अगर हम इसी टेस्ट ट्यूब में एक सिरिंज से पिचकारी की मदद से घुमा घुमा के हवा पास करें तो लाइम वाटर में बबल्स आने में या फिर उसको मिल्की होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इससे हमें समझ में आता है कि एटमॉस्फेयर में इतनी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है जितनी कि इंसान मतलब एक प्रोड्यूस कर पाता है, क्योंकि हमने फूंक मारी तो लाइम वाटर एकदम से मिल्की हो गया। पिचकारी के थ्रू हम फुसफुस करके एनवायरनमेंट की हवा डाल रहे हैं तो बहुत टाइम लग रहा है कार्बन डाइऑक्साइड जाने में और लाइम वाटर को मिल्की होने में। एक्टिविटी 5.5 जो है इसमें भी हम लोगों को बेसिकली यही समझाने की कोशिश करी है कि कार्बन डाइऑक्साइड का क्या रोल होता है। तो टेक सम फ्रूट जूस और sugar solution and add some yeast to this. तो शुगर सॉल्यूशन लेना है या फिर फ्रूट जूस लेना है, मतलब बेसिकली जिसमें चीनी हो ना वो चीज़ लेनी है और उसमें हमें ईस्ट डाल देना है। Take this mixture in a test tube fitted with one holed cork. तो मतलब इस मिक्सचर को ना एक टेस्ट ट्यूब में लेना है और एक इसको ऐसे करके कॉर्क से थोड़ा सा ढक सा देना है। Fit the cork with a bent glass tube, फिर उसको फिट कर देना है। Dip the free end of the glass tube into a test tube containing freshly prepared lime water. तो इसमें हम लोगों को क्या होगा कि ईस्ट जो है, अच्छा आगे एक बार पूरा एक्टिविटी समझ लेते हैं फिर मैं आंसर बताऊंगी। What changes is observed in the lime water and how long does this take for this change to occur. तो ये लाइम वाटर जो है वो मिल्की हो जाएगा। बेसिकली लाइम वाटर को मिल्की करने के लिए क्या करना होता है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड थोड़ी सी हम लोगों को पास कर देनी होती है। अब what does this tell us about the products of fermentation. तो फर्मेंटेशन क्या होता है, जो केक बनता है ना, कोई चीज़ अगर फूल रही है, जैसे कि भटूरा है वो फूल रहा है, तो भाई वो फर्मेंटेशन की वजह से होता है। तो प्रोडक्ट ऑफ फर्मेंटेशन जो होते हैं ना वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड और अल्कोहल। तो alcohol and carbon dioxide are the products of fermentation. तो ये बात हमें याद रखनी है। अब ईस्ट जो है ना वो एक यूनिसेलुलर बैक्टीरिया होता है।
It lives on organic food like sugar, ठीक है। ईस्ट क्या करता है, ब्रेक डाउन कर देता है फूड मटेरियल को और वो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करता है through the process of fermentation. ये चीज़ हम लोगों को याद रखनी है। तो ये जो एक्टिविटी थी ना, इसमें लाइम वाटर मिल्की इसलिए हुआ क्योंकि जो ईस्ट था ना शुगर सॉल्यूशन में, उसने कार्बन डाइऑक्साइड जनरेट कर दी थी। तो जो लाइम वाटर मिल्की हो रहा है ना, इसका मतलब हमें क्या पता लग रहा है कि भाई कार्बन डाइऑक्साइड उसमें पास की गई है। अब आगे देखते हैं, we have discussed nutrition in organisms in last section. The food material taken in during the process of nutrition is used in cells to provide energy for various life forms. तो हमने देखा कि ऑर्गेनिज्म न्यूट्रिशन लेते हैं, उसकी वजह से बॉडी में एनर्जी आती है। Diverse organism do this in different ways. तो अलग अलग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो एनर्जी अलग अलग तरीके से लेते हैं। Some use oxygen to break down glucose. कुछ लोग, कुछ लोग नहीं, कुछ ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करते हैं completely into carbon dioxide and water. Some use other pathways that do not involve oxygen. तो देखो ज़्यादातर जैसे हम लोगों ने एनर्जी ले ली बॉडी में, ठीक है, तो हमने ग्लूकोज के फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर दिया। अब ग्लूकोज को ना ब्रेक डाउन करना पड़ता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में हमें, और वो हम कैसे करते हैं, with the presence of oxygen, है ना। तो भाई हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, RASPIRATION की मदद से ही हमारा जो ग्लूकोज है, जो हम लोगों ने खाना खाया है, ब्रेक डाउन होता है और फिर एनर्जी प्रोड्यूस होती है। In all the cases first step is break down of glucose, a six carbon molecule into three carbon molecule called pyruvate. तो सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल जो होता है वो होता है ग्लूकोज, उसको हम लोगों को ब्रेक डाउन करना होता है पायरुवेट में, जो कि एक थ्री कार्बन मॉलिक्यूल होता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद होनी चाहिए कि ग्लूकोज एक सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल होता है, पायरुवेट एक थ्री कार्बन मॉलिक्यूल होता है। This process takes place in cytoplasm. और ये वाला जो पूरा प्रोसेस हो रहा है ना कि ग्लूकोज से पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा है, ये प्रोसेस हमारा साइटोप्लाज्म में होता है। ये चीज़ भी आप लोगों को याद रखनी है कि breakdown of glucose takes place in cytoplasm, बहुत बहुत बार एग्जाम में ये आता है। Further the pyruvate may be converted into ethanol and carbon dioxide. फिर जो पायरुवेट है वो इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। तो इथेनॉल में भी कन्वर्ट हो सकता है, कार्बन डाइऑक्साइड में भी कन्वर्ट वो हो जाता है। ये प्रोसेस जो होता है ना कि जो पायरुवेट है वो इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो रहा है, ये ईस्ट फॉर्मेशन के टाइम पे होता है। ह्यूमंस में नहीं होता है, ये प्रोसेस होता है ईस्ट फॉर्मेशन में। यहाँ पे ना देखो आप लोगों को ना ये टेबल दी हुई है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो अभी हम लोगों ने पढ़ा वो ईस्ट फॉर्मेशन का पढ़ा, तो ईस्ट फॉर्मेशन यहाँ पर है। ईस्ट फॉर्मेशन कब होता है? In the absence of oxygen. ये चीज़ भी आप लोगों को याद रखनी है। वाला जो पूरा है ना breakdown of glucose by various pathways, बहुत इंपॉर्टेंट है। ह्यूमंस में मोस्टली तो यही होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, और कभी-कभी यहाँ पे भी होता है जब लैक ऑफ ऑक्सीजन होती है। जब हम लोग भाग रहे होते हैं, ऑक्सीजन की कमी होती है तो क्रैम्प्स आ जाते हैं क्योंकि लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है, तब हमें कंप्लीट ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही होती है। तो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन कहाँ पर होता है? ईस्ट में। और प्रोड्यूस क्या होता है? इथेनॉल प्रोड्यूस होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी प्रोड्यूस होती है, और टू कार्बन मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जाता है ग्लूकोज सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल। पहले पायरुवेट में कन्वर्ट हुआ और फिर उसके बाद इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी में in the absence of oxygen yeast में जब हम फर्मेंटेशन कर रहे होते हैं तब ऐसा होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि भाई फर्मेंटेशन किस में होता है? ईस्ट में होता है। और प्रोसेस में क्या होता है उसमें कि भाई पायरुवेट जो होता है, जो कि एक थ्री कार्बन मॉलिक्यूल है, वो इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में चेंज हो रहा है। ये हम लोगों को याद रखना है। अब इन दिस प्रोसेस फर्मेंटेशन हो गया। Since process takes place in the absence of oxygen it is called anaerobic respiration. बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, टेंथ में भी बहुत इंपॉर्टेंट है aerobic RESPIRATION and anaerobic RESPIRATION. तो देखो एरोबिक RESPIRATION, एरोबिक इसका मतलब होता है in presence of air. Aerobic RESPIRATION ऐसी RESPIRATION होती है जो हम लोग ऑक्सीजन की प्रेजेंस में करते हैं, और जब लैक ऑफ ऑक्सीजन या फिर बहुत ही मतलब नो ऑक्सीजन अगर आप कहें तो उसको हम लोग एनएरोबिक सॉरी एनएरोबिक RESPIRATION बोलेंगे। तो एब्सेंस ऑफ एयर यानी कि ऑक्सीजन जब इस तरीके से प्रोसेस हो रहा होता है, जब हवा की कमी होती है तो हम उसको बोलेंगे anaerobic RESPIRATION। Breakdown of pyruvate using oxygen takes place in mitochondria. तो अगर ऑक्सीजन के टाइम पर यानी कि ऑक्सीजन अच्छी खासी प्रेजेंट है और तब पायरुवेट का ब्रेकडाउन हो रहा है ना, तब वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ये हम लोगों को याद रखना है। साइटोप्लाज्म में क्या हो रहा था? साइटोप्लाज्म में six carbon molecule three carbon molecule यानी कि पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा था, और पायरुवेट जो चेंज होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, यानी कि ग्लूकोज से पायरुवेट जो हुआ वो तो साइटोप्लाज्म में हुआ, और पायरुवेट से आगे ऑक्सीजन की मदद से जो ब्रेकडाउन होता है वो कहाँ पर होता है? वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ये चीज़ें हम लोगों को ना याद रखनी है कि जो ग्लूकोज था उससे पायरुवेट बना, ग्लूकोज सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल था और पायरुवेट थ्री कार्बन मॉलिक्यूल है, तो ये कहाँ पर हुआ? ये साइटोप्लाज्म में हुआ। फिर उसके बाद पायरुवेट का जो ब्रेकडाउन होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, तो वो टू कार्बन मॉलिक्यूल या फिर वन कार्बन मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जाता है। तो ब्रेकडाउन ऑफ पायरुवेट माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ये हम लोगों को याद रखना है। This process breaks up three carbon molecule to give three molecules of carbon dioxide. The other product is water. तो माइटोकॉन्ड्रिया में हुआ तो कार्बन डाइऑक्साइड के तीन मॉलिक्यूल्स मिल गए, वाटर और फिर एनर्जी हम लोगों को मिल जाती है। और ये जो होता है ये एरोबिक RESPIRATION होता है क्योंकि एयर की प्रेजेंस में ये हो रहा है। Release of energy in this aerobic process is a lot of energy greater than, मतलब देखो क्या होता है ना कि एनारोबिक, अब आपसे अगर क्वेश्चन आता है कि एनर्जी कहाँ पर ज़्यादा रिलीज़ होती है, एरोबिक में या फिर एनारोबिक में, तो हमेशा याद रखना ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही ज़्यादा एनर्जी रिलीज़ होती है। तो यानी कि जो एरोबिक RESPIRATION है ना उसमें ज़्यादा एनर्जी रिलीज़ होगी। Sometimes there is a lack of oxygen in our muscles. Another pathway for breakdown of pyruvate is taken. मतलब ऑक्सीजन की कमी है तो अलग तरीके से पायरुवेट का ब्रेकडाउन होगा। Pyruvate is converted into lactic acid which is also a three carbon molecule. This build up of lactic acid in our muscles during sudden activity causes cramps. यानी कि जो क्रैम्प्स, हल्का हल्का सा पेन होता है, सपोज करो आप काफ़ी ज़्यादा भाग रहे हो तो पैरों में नीचे साइड पे दर्द होने लगता है ना, वो होता है due to the production of lactic acid. Lactic acid कब होता है? क्योंकि आप भाग रहे हैं, आपको जितनी ऑक्सीजन चाहिए होती है ना जनरली उतनी मिल नहीं पाती है, तो इसलिए लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं प्रोड्यूस हो पाती उस टाइम पर। तो कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, एनर्जी कब प्रोड्यूस होती है? जब आपके पास कंप्लीट प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन हो, मतलब जितनी ऑक्सीजन बॉडी को चाहिए उतनी ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो, तो भाई नॉर्मल माइटोकॉन्ड्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी प्रोड्यूस होगा, ठीक है। बट अगर लैक ऑफ ऑक्सीजन है तो लैक्टिक एसिड और एनर्जी प्रोड्यूस होती है उस टाइम पर। तो हमें ये वाला जो है ना, ये आपके एग्जाम में नॉर्मली आता है, बहुत बहुत बार आता है, इसको अच्छे से याद रखना है। अब आगे देखते हैं, the energy released during cellular RESPIRATION is immediately used to synthesize a molecule called ATP, adenosine triphosphate. तो जो एनर्जी रिलीज हुई, यहाँ पर हम लोगों को एनर्जी मिल गई, इस एनर्जी का इस्तेमाल हम लोग एटीपी मॉलिक्यूल को सिंथेसाइज करने के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं, which is use to fuel all other activities in the cell. और यही जो एनर्जी है जिससे एटीपी का सिंथेसिस हो रहा है, इसी एनर्जी का इस्तेमाल हम अपनी पूरी बॉडी में करते हैं। In these processes ATP is break down giving rise to fixed amount of energy which can drive the endothermic reactions taking place in the cell. फिर हमारे सेल्स में जो जो रिएक्शंस हो रहे हैं वो एटीपी के ब्रेकडाउन की मदद से फिर फाइनली हम लोगों को मिलते रहते हैं या फिर वो होते रहते हैं। तो एंडोथर्मिक, एक्सोथर्मिक होता है जो हीट रिलीज होती है, एंडोथर्मिक जिसमें हीट एब्जॉर्ब हो रही है, तो हीट एब्जॉर्ब हो रही है ना, तो इसलिए इनको एनर्जी चाहिए होती है, वो इनको एटीपी के ब्रेकडाउन से मिल जाती है जो एनर्जी चाहिए होती है। तो ये हो गया।
कि भाई एटीपी में फाइनली सिंथेसिस हो जाता है, जो एनर्जी पूरी बनी। अब एटीपी क्या होता है? तो ATP is the energy currency for most cellular processes. तो एनर्जी करेंसी, जैसे कि हमारे देश की रुपयों वाली करेंसी क्या होती है, पैसा रुपये है ना, तो एनर्जी की जो करेंसी होती है वो एटीपी होती है। जितने भी सेलुलर प्रोसेसेस हो रहे हैं, यानी कि हमें कोई सामान खरीदना है तो हमें पैसे देने पड़ते हैं, यानी कि रुपये देने पड़ते हैं। अब कोई अगर सेलुलर प्रोसेस होना है तो उसको हमें एटीपी देना पड़ेगा, क्योंकि वही एनर्जी है, उससे ही वो काम हो रहा है। Energy release during the process of respiration is use to make ATP molecule from ADP and inorganic phosphate. तो एडीपी एडिनोसिन डाइफॉस्फेट और फॉस्फेट मिलता है, एनर्जी इसको मिलती है तो एटीपी मॉलिक्यूल बन जाता है। तो endothermic processes in the cell then use this ATP to drive the reaction. फिर उसके बाद जो भी हमारी बॉडी में सेल्स में रिएक्शंस हो रहे होते हैं उसका यूज़ होता है। मतलब कोई भी अगर हमारी बॉडी में काम हो रहा है ना, वो एटीपी ही उसमें मदद कर रहा है, ये आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। इसीलिए कहते हैं योग क्यों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें हम लोग बहुत ही मतलब ऑक्सीजन ज़्यादा अपनी बॉडी को पहुंचा रहे होते हैं, है ना। अगर बॉडी में बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन हम लोग पहुंचा रहे हैं, मतलब रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन भी कई बार पता है हम लोग नहीं पहुंचा पाते हैं, इसलिए हम लोगों को योग या फिर एक्सरसाइज करनी चाहिए, क्योंकि हमें डिज़ायर अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन मिल जाती है। तो इसमें वही है कि when the terminal phosphate linkage in ATP is broken using water, the energy equivalent to 30 kilo joule per mole is release. तो भाई कितनी एनर्जी रिलीज होती है एक बार में? 30 किलो जूल पर मोल होती है। अब आपसे बोला जा रहा है think of how a battery can provide energy for many different kind of uses. Battery जो है वो कहीं अलग-अलग टाइप के कामों के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं। It can be use to obtain mechanical energy, light energy, electrical energy and so on. Similarly ATP can be use in the cell for the contraction of muscles, protein synthesis. तो कई सारे हम लोग काम करते हैं एटीपी की हेल्प से। अब since the aerobic respiration, aerobic respiration यानी कि प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में जो RESPIRATION हम लोग करते हैं, पाथवे डिपेंड्स ऑन ऑक्सीजन, है ना। ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कर रहे हैं तो ऑक्सीजन पे डिपेंड करेगा। Aerobic organisms need to ensure that there is sufficient intake of oxygen. We have seen that plant exchange gases through stomata, right? And large intercellular spaces ensure that cells are in contact with air. तो बहुत सारे स्पेसेस होते हैं प्लांट में, पत्तियों में, ताकि एयर का इजी एक्सचेंज हो सके। Carbon dioxide and oxygen are exchange by diffusion there. तो वहाँ पर ना प्लांट्स में तो कोई ऐसा ऑर्गन होता नहीं है जैसे कि हमारे लंग्स हैं, वहाँ पर तो डिफ्यूजन से काम चल जाता है। They can go into cells और away from them out into the air through diffusion. Direct Direction of diffusion depends upon the environmental condition and requirements of the plant. तो प्लांट में तो भाई जितनी ज़रूरत होती है जैसे होती है डिफ्यूजन की मदद से वो लोग ट्रांसफ़र वगैरह कर लेते हैं। At night there is no photosynthesis occurring. CO2 elimination is major exchange activity going on. तो रात के समय जो है कार्बन डाइऑक्साइड ही पेड़ बाहर छोड़ रहे होते हैं। दिन के टाइम पे कार्बन डाइऑक्साइड वो जनरेट कर रहे होते हैं फोटोसिंथेसिस की मदद से, इसलिए there is no CO2 release. तो दिन के टाइम पर जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ते हैं प्लांट, ऑक्सीजन छोड़ते हैं, और रात के टाइम पे प्लांट्स जो है अपना वेस्ट कार्बन डाइऑक्साइड निकाल रहे होते हैं और दिन में ऑक्सीजन। अब animals have evolved different organs for the uptake of oxygen from environment and for getting rid of carbon dioxide produce. तो जो जानवर हैं उन्होंने बहुत सारे मतलब तरीके निकाल लिए हैं कि भाई कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग अपनी बॉडी से कैसे छोड़ते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी में तो स्पेशलाइज्ड ऑर्गन बन गए हैं और ये सारा का सारा प्रोसेस एवोल्यूशन के थ्रू हुआ है। टेरेस्ट्रियल एनिमल्स यानी कि ज़मीन पे रहने वाले जो जानवर होते हैं वो हवा से ऑक्सीजन लेते हैं, और जो पानी में रहने वाले जानवर होते हैं वो पानी में डिसॉल्व ऑक्सीजन यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हमें यही बोला गया है एक्टिविटी 5.6 में कि एक फ़िश को आप लोग एक्वेरियम में ऑब्जर्व करिए। आप देखेंगे कि ना फ़िश बार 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 मुंह खोलती रहती है, मुंह खोलती रहती है, अपने गिल्स को भी वो बार बार खोलती रहती हैं। तो कभी वो आँख खोलती हैं, कभी मुंह खोलती हैं, हर समय ये प्रोसेस चलता ही रहता है। तो ऐसा क्यों है? तो yes, during breathing fishes open and close their mouth and gill slits in coordinated manner and timing. तो आपसे क्वेश्चन पूछा था क्या फिशेस आंखें खोलती बंद करती रहती हैं, तो हाँ ऐसा करती रहती है। मेरे घर में एक्वेरियम है तो मैं बहुत बार नोटिस किया है मैंने ये बात कि यार ये फिश हर समय मुंह खोलती रहती हैं, आंखें, तो वो उनका RASPIRATION और बाकी सारे प्रोसेसेस चल रहे होते हैं। अब इन्होंने कहा है कि काउंट करो कि कितनी बार वो मुंह खोल रही है। तो अगर हम गोल्ड फिश की बात करें तो 100 और मोर टाइम्स पर मिनट, एक मिनट में 100 बार से ज़्यादा वो अपना मुंह खोल लेती है। नेक्स्ट है compare this to the number of times you breathe. हम लोग इंसान क्या करते हैं, नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट जो होता है ना एक एडल्ट ह्यूमन का, वो 12 से 16 टाइम्स पर मिनट होता है। ठीक है, तो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग 12 से 16 बार जो है एक मिनट में वो रिस्पायर कर लेता है। अब since amount of dissolved oxygen, पानी में तो ऑक्सीजन काफ़ी कम होती है, इसलिए जो एनिमल्स हैं ना उनका जो ब्रीदिंग रेट है वो काफ़ी ज़्यादा होता है और हवा में काफ़ी सारी ऑक्सीजन होती है, इसलिए ज़मीन पे रहने वाले जो जानवर हैं, इंसान हैं, हमारा जो ब्रीदिंग रेट होता है वो कम होता है। फ़िश जो है उसको तो बार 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 अपना मुंह खोलना पड़ता है क्योंकि ऑक्सीजन कम होती है तो उनको ज़्यादा तेज़ तेज़ सांस लेनी पड़ती है। टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म जैसे कि इंसान है तो भाई धरती पे तो काफ़ी सारी ऑक्सीजन है, तो हम लोगों को इतना ज़्यादा तेज़ सांस नहीं लेना पड़ता है, इसलिए हमारा ब्रीदिंग रेट स्लो होता है।
This oxygen, हम लोग जो ऑक्सीजन लेते हैं, this oxygen is absorbed by different organs in different animals. All these organs have a structure that increases the surface area which is in contact with the oxygen rich atmosphere. तो हर किसी जानवर के ना ऐसे ऐसे ऑर्गन्स होते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को वो एब्जॉर्ब कर पाएँ। Since exchange of oxygen and carbon dioxide has to take place across this surface, this surface is very fine and delicate. तो बहुत ही फाइन और डेलिकेट होता है क्योंकि भाई ऑक्सीजन लेना है और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ना है। In order to protect this surface it is usually placed within the body. इसलिए जो ये ऑर्गन्स होते हैं हमारी बॉडी के अंदर होते हैं। So there have to be passages that will take air to this area. In addition, there is a mechanism for moving the air in and out of this area where the oxygen is absorbed. देखिए बिल्कुल बेकार सा इन लोगों ने फालतू का लिखा हुआ है। ये बताया है हमें कि हम लोग के अंदर जो है एक ऑर्गन होता है जो ऑक्सीजन को लेता है अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ता है, बॉडी के अंदर होता है ताकि वो प्रोटेक्ट रहे। ह्यूमंस में यहाँ पर जो आप लोगों को फिगर दिख रही है ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम, ये इंपॉर्टेंट है, रटनी है ये, ठीक है। और इसमें ये एल्वियोली, ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ह्यूमंस में air is taken into the body through nostril. हम लोग नाक से सांस लेते हैं, मुंह से सांस जो लेते हैं काफ़ी प्रॉब्लम हो जाती है उनको, तो मुंह से सांस नहीं लेनी चाहिए, नाक से लेनी चाहिए हमेशा। The air passing through the nostril is filtered by fine hairs that line the passage. तो नाक में बहुत सारे बाल होते हैं ना, तो वो क्या करते हैं, जो भी गंदगी होती है ना वो अंदर नहीं जाने देते बॉडी के। The passage is also lined with mucus which helps in the process. और म्यूकस की भी एक लाइनिंग होती है। From there the air passes through throat into the lungs. और नाक से सांस ली, थ्रोट पे गई और फिर लंग्स में पहुंच जाती है। Rings of cartilage are present in the throat. तो कार्टिलेज की रिंग्स जो हैं वो थ्रोट में प्रेजेंट होती हैं। ये देखो रिंग्स ऑफ कार्टिलेज ऐसे ऐसे करके ये हमारे गले में प्रेजेंट होती हैं। These ensure the air passage does not collapse. तो नाक से गई, ठीक है, गले में, और रिंग्स ऑफ कार्टिलेज जो है ना ये बहुत मतलब कि भाई सीधा जाता रहे, ये नहीं है कि कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन की मिक्सिंग हो गई, क्योंकि हम सांस ले भी रहे होते हैं छोड़ भी रहे होते हैं, तो सही रहे, इसलिए रिंग्स ऑफ कार्टिलेज प्रेजेंट होती हैं। विद इन द लंग्स, अब देखो यहाँ पर ये आपको लंग्स दिख रहे हैं। The passage divide into smaller and smaller tubes which finally terminate in balloon like structure which are called alveoli. अब आप देखेंगे, ये देखो ये लंग्स हैं, ऐसे करके ना ये बहुत ही पतला पतला हो रही है, ऐसे इस तरीके के आगे गुब्बारे टाइप के इसके बने होते हैं। और ये गुब्बारे टाइप के जो बने होते हैं ये क्या होते हैं, ये जो छोटे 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 गुब्बारे होते हैं ना, इनको हम लोग एल्वियोली बोलते हैं। तो पैसेज डिवाइड छोटे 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 ट्यूब्स में डिवाइड हो जाता है और वो बलून लाइक स्ट्रक्चर बना देता है जिसको हम एल्वियोली बोलते हैं। Alveoli provide surface where exchange of gases can takes place. तो ये एल्वियोली है ये ही सरफेस प्रोवाइड करती हैं जिससे एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो सके। एक्सचेंज ऑफ गैसेस यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ना, ऑक्सीजन लेना। तो alveoli provide a surface where exchange of gases can take place.
वॉल्स जो होते हैं एल्वियोली के कंटेन करते हैं extensive network of blood vessel. ये वाला जो पार्ट है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ना याद रखना है कि एल्वियोली क्या करती है, surface provide, what is the function of alveoli सबसे पहले तो ये सरफेस प्रोवाइड करती है एक्सचेंज ऑफ गैसेस के लिए। एल्वियोली की जो वॉल्स होती है ना, इसमें बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं। As we have seen in earlier years, when we breathe in, जब हम सांस अंदर की तरफ लेते हैं, अभी आप ना लेके देखो, मैं भी ले रही हूँ, देखो ऐसा करके आपने सांस अंदर की तरफ ली तो आपकी बॉडी ऊपर की तरफ उठ जाती है ना, वी लिफ्ट आवर रिब्स, तो जो हमारे रिब्स होते हैं ना वो ऊपर की तरफ उठ जाते हैं। ये देखो ये रिब्स हैं, ये जब आप सांस लेते हैं ना तो ये ऊपर की तरफ उठ जाते हैं, आपकी कमर भी तो उठती है, आप तेज़ गहरी सांस लेते हैं तो हमारी रिब्स ऊपर की तरफ उठ जाती हैं और फ्लैटन आर डायफ्राम, और ये डायफ्राम जो ऐसे करके ऊपर उठा हुआ होता है नॉर्मल कंडीशन में, जब ये रिब्स ऊपर उठती है ना तो डायफ्राम ऐसा फ्लैट सा हो जाता है। आप खुद देखो ना, ऐसा होगा ना कि डायफ्राम फ्लैट हो जाएगा और रिब्स ऊपर की तरफ उठ जाएंगी जब आप गहरी सांस लेंगे। And chest cavity becomes larger as a result. तो जो चेस्ट कैविटी है, यानी कि कैविटी का मतलब खाली एरिया, तो जो भी चेस्ट का खाली एरिया है वो क्या हो जाता है, वो बड़ा हो जाता है इस तरीके से। Because of this air is sucked into lungs and fill the expanded alveoli. तो हम जब सांस लेते हैं तो एरिया बन जाता है और हवा अंदर आकर के उसमें भर जाती है एल्वियोली, उसको फिर और मतलब इजीली एक्सेप्ट करने के लिए एक्सपैंड हो जाती है। The blood brings carbon dioxide from the rest of the body for release into alveoli. अब जो ब्लड होता है ना, पूरी की पूरी बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर के आता है एल्वियोली के पास, क्योंकि एल्वियोली में तो बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं। And oxygen in the alveolar air is taken up by blood in the alveolar blood vessels to be transported to all the cells in the body. तो एल्वियोली बहुत इंपॉर्टेंट काम करती है, पूरी बॉडी का कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड आता है और वहाँ पे एल्वियोली से ऑक्सीजन रिच ब्लड पूरी बॉडी में चला जाता है। During the breathing cycle when air is taken in and let out, lungs always contain a residual volume of air so that there is sufficient time for oxygen to be absorbed and carbon dioxide to be released. तो कभी भी ऐसा नहीं होता है कि लंग्स में हवा नहीं है, हवा हमेशा रहती है, ताकि जब ऑक्सीजन आए तो उसको सफिशिएंट टाइम मिले कि वो एब्जॉर्ब हो जाए और कार्बन डाइऑक्साइड को सफिशिएंट टाइम मिले, पूरा पूरा टाइम मिले कि वो बॉडी के बाहर निकल जाए। इसीलिए बिल्कुल सही तरीके से हमेशा हवा रहती है बॉडी में, लंग्स में। When the body size of animals is large, अब जैसे इंसानों की बॉडी है बहुत बड़ा, मतलब बॉडी साइज है, हाथी हो गया, जिराफ हो गया, है ना, डिफ्यूजन प्रेशर जो होता है वो काम नहीं कर सकता ऑक्सीजन के डिलीवरी के लिए, जैसे कि प्लांट्स में डिफ्यूजन से ही हो जाता है। तो हमारी बॉडी में रेस्पिरेटरी पिगमेंट्स जो होते हैं ऑक्सीजन में हमारे, वो क्या करते हैं, take up oxygen from the air in the lungs and carry it to the tissues which are deficient is oxygen before releasing it. तो जो टिश्यू होता है ना हीमोग्लोबिन, वो ऑक्सीजन को अपने पास रखता है और पूरी बॉडी में ट्रांसफ़र कर देता है। In human beings respiratory pigment is haemoglobin which has very high affinity for oxygen, मतलब चिपक जाता है वो ऑक्सीजन से। This pigment is present in red blood corpuscle. Carbon dioxide is more soluble in water than oxygen and is hence is mostly transported in dissolved from in our blood. तो कार्बन डाइऑक्साइड, अब आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि ऑक्सीजन तो ज़्यादा सोल्यूबल है वाटर में कि कार्बन डाइऑक्साइड? तो कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा सोल्यूबल है ऑक्सीजन से, तो ईजिली ट्रांसपोर्ट हो जाती है, इसलिए वो हमारे ब्लड में। और बहुत इंपॉर्टेंट होता है बॉडी के लिए हीमोग्लोबिन, क्योंकि हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन से चिपकता है। अभी do you know वाला देख लेते हैं इसमें कि भाई स्मोकिंग जो है वो हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती है और कई लोगों को लंग कैंसर हो जाता है और कई लोगों की डेथ हो जाती है इसकी वजह से। हमारा जो अपर पार्ट होता है ना रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का, उसमें ना छोटे छोटे हेयर जैसे स्ट्रक्चर होते हैं जिसको हम लोग सीलिया बोलते हैं, ये याद रखना। जो अपर पार्ट होता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का उसमें सीलिया होता है। सीलिया जर्म्स को रिमूव करता है, डस्ट को रिमूव करता है, हार्मफुल पार्टिकल्स को रिमूव करता है। बट अगर हम लोग कोई स्मोकिंग कर रहा है तो उससे सीलिया डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो डस्ट जर्म्स सब बॉडी के अंदर जाते हैं, इसकी वजह से बहुत सारे बॉडी में इन्फेक्शन हो सकते हैं। तो सीलिया जलाना नहीं है स्मोकिंग करके। सीलिया हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बॉडी के लिए। अब डू you know, अगर जो एल्वियोलर सरफेस है, जो है ना लंग्स में एल्वियोली थे, वो स्प्रेड आउट फैल जाए तो ये 80 मीटर स्क्वायर तक बड़े हो जाते हैं। तो ये मतलब काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं। हमारी बॉडी का सरफेस एरिया कितना होता है आप लोग को पता है? उसके कंपैरिजन में ना ये जो है हमारा एल्वियोलर सरफेस एरिया वो बहुत होता है। मतलब आप ये समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल हमारी बॉडी के लिए प्ले करता है, क्योंकि भाई हवा आएगी तभी तो काम चलेगा। इंसान की जो बॉडी है ना उसका जो सरफेस एरिया होता है वो 1.72 मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है, और एल्वियोली का होता है 80 मीटर स्क्वायर। अब सोचो हमारी पूरी बॉडी का ये है, एल्वियोली का इतना है, तो ये बहुत ही छोटे पार्ट में ना घोड़ मोड़ करके फंसे हुए होते हैं, तभी तो इतना सारा ये, अ, जो है गैसेस का एक्सचेंज आसानी से कर पाते हैं। डिफ्यूजन जो है वो भी ऑक्सीजन का हो जाता है बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स में। If diffusion were to move oxygen in our body तो भाई It is estimated that it would take तीन साल for a molecule of oxygen to get to our toes from our lungs. सोचो अगर डिफ्यूजन से होता तो तीन साल लग जाते हैं हमारे लंग्स से टोज में अंगूठे तक जाने के पैर के, बट क्योंकि हमारे पास लंग्स है ना तो इसलिए भाई सही है, डिफ्यूजन नहीं हो रहा है। नॉर्मली हम लोग सांस पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम हमारा चल रहा है और हीमोग्लोबिन हमारी बहुत हेल्प कर रहा है। तो ये हम लोगों का हो गया पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम। Thank you.